हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल KL study में। तो फ्रेंड्स, टारगेट CTET 2022 EVS की जो क्लासेस हमने स्टार्ट की थी, इसमें ये हमारी क्लास नंबर नाइन होगी और ये टॉपिक हमारा सेवन होगा, ठीक है। इससे पहले हमने सिक्स टॉपिक बहुत ही अच्छे तरीके से आपको करा दिए हैं, जिसने भी वो सभी टॉपिक्स नहीं देखे हैं और यदि आप आपके CTET की बहुत अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो ये टॉपिक्स ज़रूर देखें, क्योंकि आपको बिल्कुल बेसिक से बताया गया है, ठीक है। तो ये हमारा भोजन वाला, पिछली क्लास में हमने भोजन के बारे में पढ़ा हुआ था कि कहाँ पर कौन सा भोजन प्रसिद्ध है। जैसे आपसे कह दिया कि जो नारियल से बना हुआ टेपियोका होता है वो किस राज्य में खाया जाता है, तो वो केरल था, ठीक है। इसके बाद आपको हमने बताया था, जैसे कह दिया कि सरसों के तेल में मछ बनी हुई मछली और राजमा कहाँ पर प्रसिद्ध है, ठीक है, तो जम्मू कश्मीर था। इसी के साथ ही साथ आपको सारी डिशेस जो हैं आपकी कहाँ पर किस राज्य में कौन सी डिश फेमस है ये आपको बता दिया था इससे पिछली क्लास में, ठीक है। और भोजन वाला टॉपिक थोड़ा सा बड़ा था तो पूरा नहीं हो पाया था, तो आज हम जो टॉपिक आपके बचे हुए हैं वो यहाँ पर मतलब भोजन से संबंधित वो करने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा भारत में कौन सी चीज़ कहाँ से आई है, जैसे कह दिया कि गोभी या फिर मटर कह दिया कि भारत में कहाँ से आई है, मिर्ची कहाँ से आई है। पिछली बार क्वेश्चन इससे काफ़ी मात्रा में बने हुए थे, जैसे क्वेश्चन आया था कि जो मिर्ची है वो भारत में किस देश के यात्री लाए थे, ठीक है, तो पुर्तगाली लाए थे। इसी तरह से आगे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और ये सभी टॉपिक आपके NCERT पर ही आधारित हैं। तो आइए देरी ना करते हुए शुरू करते हैं अपना सेशन। सबसे पहले देख लेते हैं कि कहाँ पर किस फूल की सब्जी खाई जाती है। इससे आपका मैचिंग वाला क्वेश्चन आया हुआ था कि कहाँ पर किस फूल की सब्जी खाई जाती है, ठीक है। तो ये आपको कहीं पर नोट कर लेना है, इससे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक। तो सबसे पहले दिया है उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश में कचनार के फूलों की सब्जी खाई जाती है, ठीक है। अब इसे किसी भी तरह से याद रख लें कि उत्तर प्रदेश में कचनार के फूलों की सब्जी खाई जाती है, ठीक है। फिर दिया गया है महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र में सहजन के फूलों की सब्जी खाई जाती है, किसकी? सहजन की। फिर दिया है केरल, और इसे कैसे याद रखेंगे? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में क्या बनती हैं? हमारी फिल्में बनती हैं, ठीक है, तो वहाँ पर सजते संवरते हैं, तो इस तरह से याद रख लें कि सहजन महाराष्ट्र। फिर दिया है केरल, केले के फूलों की सब्जी केरल में खाई जाती है, केरल केले, ये तो याद रहेगा। और केरल में ही मिश्रित सब्जी, मिश्रित सब्जी जिसे हम क्या कहते हैं, कल हमने बताया था इसके बारे में, मिश्रित सब्जी होती है जिसे हम अवियल कहते हैं, और ये कहाँ पर खाई जाती है? केरल में। साथ ही साथ केरल में क्या खाया जाता है? नारियल से बना हुआ टेपियोका भी केरल में खाया जाता है, ठीक है। तो ये चार पॉइंट आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं, इसी से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक। अब नेक्स्ट देख लेते हैं हम कि कौन सी चीज़ कहाँ से आई है भारत में, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आपके बने हुए थे। तो सबसे पहले आपको याद रखना है यूरोप, यूरोप से आई है गोभी और मटर, ठीक है, गोभी और मटर, ठीक है। तो इसे क्या कैसे याद रखेंगे, जब हम किसी का मर्डर कर देते हैं, ठीक है, बस याद रखने के लिए है कि आप भूले ना, ठीक है। तो क्या हो जाते, गो हो जाते, गो मतलब भाग जाते हैं, क्यों? क्योंकि आरोप ना लग सके, यूरोप से आरोप और मर्डर करके क्या गो मतलब भाग जाते हैं। तो किसी भी तरह से आप याद रख लें, ऐसे ही याद होता है तो ऐसे भी याद कर लें, ठीक है। तो यूरोप से क्या आया, गोभी और मटर।
नेक्स्ट है आपका दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका से आई है मिर्ची, और किसके द्वारा? तो पुर्तगाली लेकर के आए थे मिर्ची को, ठीक है। तो दक्षिण अफ्रीका से मिर्ची और टमाटर, ये दोनों चीज़ें कहाँ से आई हैं? दक्षिण अफ्रीका से, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अफ्रीका। केवल अफ्रीका की बात करते हैं तो यहाँ से आई है भिंडी और कॉफ़ी। भिंडी और कॉफ़ी के बीज कहाँ से आए हैं? अफ्रीका से आए हैं, ठीक है। तो फ्री की तो आजकल भिंडी भी नहीं मिलती, ठीक है। तो इस तरह से याद रख लें। फिर सोयाबीन, सोयाबीन चीन कहाँ से आया है? सोयाबीन चीन से आया है, चीन बीन, इस तरह से याद रखें। फिर दिया है सात समंदर पार से, तो ये जितने भी पॉइंट यहाँ पर लिए गए हैं ये आपकी NCERT में दिए गए हैं, ठीक है। तो क्या दिया गया है यहाँ पर कि सात समंदर पार से क्या आया है आपका? आलू, मिर्ची, चाय जी, सात समंदर पार से आए जी, ठीक है, इस तरह से दिया है। फिर देसी चीज़ें कौन कौन सी हैं, मतलब जो हमारे भारत की हैं तो वो हैं, ये आपको याद रखने हैं। बैगन, मूली, सेम, करेला, बैगन, मूली, सेम, करेला, आम, संतरा, बेर और केला, आम, संतरा, बेर और केला, पालक, परवल, टिंडा, मेथी, ठीक है। एक दो बार बोलेंगे तो ये रट जाएगा आपको। ये हमारी देसी चीज़ें हैं जिनका जन्म स्थान क्या है? भारत है। कौन कौन सी हैं? बैगन, मूली, सेम, करेला, आम, संतरा, बेर और केला, पालक, परवल, टिंडा, मेथी, ये सारे के सारे देसी, ठीक है। तो इस तरह से याद रख लें। तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट आप ले लें और इसे अच्छे से याद कर लें, क्योंकि इससे ही क्वेश्चन बनता है आपका। यूरोप गोभी मटर, दक्षिण अफ्रीका मिर्ची टमाटर, अफ्रीका भिंडी कॉफ़ी, सोयाबीन चीन, सात समंदर पार से आलू मिर्ची चाय जी, सात समंदर पार से आए जी। देसी चीज़ें बैगन, मूली, सेम, करेला, आम, संतरा, बेर और केला, पालक, परवल, टिंडा, मेथी, ये सारे के सारे देसी, ठीक है। तो याद हो चुका होगा आपको, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कि किस फसल के उत्पादन में या किस चीज़ के उत्पादन में किस राज्य का प्रथम स्थान है। तो इससे भी क्वेश्चन पूछा गया था, पिछली बार पूछा गया था कि जो चावल है, चावल के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है। तो देख लेते हैं यहाँ पर कुछ फसलें और उनके उत्पादक राज्य, ठीक है, कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है। तो दिया गया है यहाँ पर चावल, और चावल के उत्पादन में प्रथम स्थान पर हमारा पश्चिम बंगाल है, ठीक है, और दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश। तो आपको बस फर्स्ट याद रखना है। कभी कभी क्या होता है कि जैसे कह दिया कि चावल के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है, और वहाँ पर आपको पश्चिम बंगाल ऑप्शन में ही नहीं देंगे, वहाँ वहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा, उत्तर प्रदेश। तो जब पश्चिम बंगाल नहीं दिया हुआ तो आपको फर्स्ट लगाना है उत्तर प्रदेश, ठीक है। इस कारण से यहाँ पर दो दो राज्य हमने ले लिए हैं, ठीक। नेक्स्ट है गेहूँ। गेहूँ के उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है और सेकंड स्थान पर है आपका पंजाब और थर्ड स्थान पर आपका मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है मक्का। मक्का के उत्पादन में फर्स्ट स्थान पर आपका आंध्र प्रदेश और कर्नाटक है। अब इसे कैसे याद रखना है ये आप याद करें किसी भी तरह से, क्योंकि क्वेश्चन तो यहाँ पर ना केवल CTET में बल्कि सभी टेट्स और अदर जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं सभी में इससे क्वेश्चन बनता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ज्वार। ज्वार महाराष्ट्र और कर्नाटक, ठीक है।
नेक्स्ट दिया गया है बाजरा, तो बाजरा राजस्थान, उत्तर प्रदेश। अब यहाँ पर रा आ गया और रा से राजस्थान होता है, इस तरह से याद रख लें, ठीक है। फिर चना, मतलब आपकी जितनी भी तिलहन फसलें होती हैं उसके उत्पादन में मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पर है। चना हो गया, अरहर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर चना की प्रथम मतलब उत्पादन में प्रथम स्थान पर है मध्य प्रदेश और सेकंड स्थान पर राजस्थान है। फिर दिया गया है यहाँ पर मूंगफली, और मूंगफली के उत्पादन में हमारा प्रथम स्थान पर है गुजरात और सेकंड स्थान पर है राजस्थान। फिर दिया गया है सोयाबीन, सोयाबीन के उत्पादन में प्रथम स्थान पर मध्य प्रदेश और चने के उत्पादन में भी मध्य प्रदेश ही प्रथम स्थान पर है, ठीक है। सेकंड स्थान पर है महाराष्ट्र। नेक्स्ट दिया गया है तंबाकू। तंबाकू से निकोटीन नामक प्राप्त प्राप्त होता है और तंबाकू के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन है? आंध्र प्रदेश और गुजरात। अब इसे कैसे याद रखेंगे? जो तंबाकू खाते खाते हैं वो जल्दी से अंधे हो जाएंगे, ठीक है, और गुजर जाएंगे, इस तरह से याद रख लें। फिर दिया गया है कपास। कपास के प्रथम स्थान पर कौन है? प्रथम स्थान उत्पादन में है गुजरात का और सेकंड है महाराष्ट्र, ठीक है। नेक्स्ट है रबड़। जो रबड़ होता है इसके उत्पादन में प्रथम स्थान पर केरल और कर्नाटक, ये याद रखना। फिर दिया गया है जूट। जूट के प्रथम आ, मतलब उत्पादन में प्रथम स्थान पर पश्चिम बंगाल, जूट कह दें या चावल, इनके उत्पादन में प्रथम स्थान पर है पश्चिम बंगाल और सेकंड स्थान है बिहार राज्य का, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया है यहाँ पर चाय, तो याद रखना चाय के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है असम और सेकंड स्थान पर है पश्चिम बंगाल। अब आपको पता होगा कि जो चाय है इसका जीआई टैग किसे दिया गया है, तो दार्जिलिंग की चाय को जीआई टैग मिला हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका काजू। काजू के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है हमारा महाराष्ट्र और सेकंड पे है आंध्र प्रदेश, ठीक है। नेक्स्ट है आपका केला, और केला सबसे ज़्यादा किसे प्रिय होता है, तो ये हाथी को प्रिय होता है और केले के उत्पादन में प्रथम स्थान पर अग्रणी राज्य कौन सा है, तो तमिलनाडु और सेकंड स्थान पर है महाराष्ट्र, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर सेब, और सेब के उत्पादन में आपको बता दें कि सबसे, यदि आपसे कह दें कि फलों के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन था, तो अभी मतलब 2022 से पहले फलों का उत्पादन करता था प्रथम राज्य था वो महाराष्ट्र। वर्तमान में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है, किसके? फलों के उत्पादन में, ठीक है। फलों के उत्पादन में फर्स्ट स्थान किसका है? उत्तर प्रदेश का है। और यदि कह दें कि सब्जियों के उत्पादन में वर्तमान में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है, तो सब्जियों के उत्पादन में वर्तमान में जो प्रथम राज्य है वो है हमारा महाराष्ट्र, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें याद रखना, करंट की चीज़ें हैं, इससे क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। यहाँ पर दिया गया है जो सेब है, सेब के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है, तो वो है जम्मू कश्मीर, ठीक है। और सेकंड स्थान पर हिमाचल प्रदेश है। कौन सा है? हिमाचल प्रदेश, फूलों की घाटी उत्तराखंड जिसे कहते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना। नेक्स्ट है आपका अंगूर, तो अंगूर के उत्पादन में प्रथम स्थान पर आपका महाराष्ट्र है, सेकंड स्थान पर आपका कर्नाटक है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर आम दिया गया है, तो आम कह दें या गन्ना कह दें, इन दोनों के, और आलू, आम, गन्ना और आलू, इन तीनों के उत्पादन में प्रथम स्थान पर हमारा उत्तर प्रदेश है, ठीक है। इसके अलावा भी जैसे गेहूं कह दिया तो उसके उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर। तो इसी तरह से आप याद रखें कि किस किस चीज़ के उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है। जैसे जूट और चावल के उत्पादन में प्रथम स्थान पर आपका पश्चिम बंगाल है। मध्य प्रदेश कह दें तो चना और सोयाबीन के प्रथम मतलब उत्पादन में प्रथम स्थान पर मध्य प्रदेश है। तो इस तरह से याद रखेंगे तो आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। जैसे कह दिया काजू और अंगूर के उत्पादन में प्रथम स्थान पर महाराष्ट्र है। तो यहाँ दिया है आम, और आम के उत्पादन में प्रथम स्थान पर उत्तर प्रदेश और सेकेंड पे है आंध्र प्रदेश, ठीक है। और आम को फलों का राजा कहा जाता है। नेक्स्ट इससे भी क्वेश्चन बना हुआ था, पूछा गया था बड़ी इलायची के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है। तो जब इस तरह से क्वेश्चन बना था तो आगे इससे भी क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ दिया है छोटी इलायची, जो छोटी इलायची होती है उसके उत्पादन में प्रथम स्थान पर है केरल और सेकंड स्थान पर है कर्नाटक, ठीक। नेक्स्ट है बड़ी इलायची, बड़ी इलायची के मतलब दाम अच्छे होते हैं, ज़्यादा सिक्के लगते हैं। तो इस तरह से याद रखेंगे कि बड़ी इलायची के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है सिक्किम और सेकंड पर है अरुणाचल प्रदेश। फिर दिया है लौंग, जो दांत दर्द के लिए इसके तेल का उपयोग किया जाता है। तो लौंग के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है केरल और सेकंड पर है कर्नाटक, ठीक है। नेक्स्ट है अदरक, और अदरक के उत्पादन में प्रथम स्थान पर केरल और सेकंड पर है तमिलनाडु। इससे पहले हमने आपको बताया था कि जो आपकी तने वाली फसलें होती हैं और जड़ वाली फसलें होती हैं उससे भी क्वेश्चन बन जाता है। जैसे कह देंगे कि आलू निम्न में से है, एक जड़ है, तना है, क्या है, तो ये भी आपको बता दिए थे, ठीक है। यहाँ दिया है अदरक, अदरक का प्रथम स्थान पर मतलब जो उत्पादन राज्य है वो है केरल और सेकंड है तमिलनाडु। फिर दिया गया है यहाँ पर आलू, और आलू के उत्पादन में प्रथम राज्य हमने अभी बताया उत्तर प्रदेश, सेकंड है तमिलनाडु, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया है यहाँ पर गन्ना, और गन्ना के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है, उत्तर प्रदेश, और सेकंड स्थान पर है महाराष्ट्र, ठीक है। फिर दिया गया है प्याज, प्याज के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है महाराष्ट्र और सेकंड स्थान पर है मध्य प्रदेश। तो जैसे ही आपको बता दें कि जो प्याज होती है और जो आपका लहसुन होता है, ये दोनों ही तने होते हैं, ठीक है। ये दोनों ही क्या है, तने हैं, और ये सल्क कंद का उदाहरण है। सल्क कंद प्रकार का जो तना होता है वो होता है प्याज और लहसुन, ठीक है। और प्याज में जो गंध आती है वो किसके कारण आती है, तो ये भी आपको याद रखना है कि जो प्याज में गंध आती है वो आपके आ, क्या बोलते हैं उसको, सिलिकॉन के कारण आती, सिलिका के कारण, ठीक है, इस तरह से। फिर दिया गया है यहाँ पर हल्दी, तो हल्दी के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है आंध्र प्रदेश और सेकंड स्थान पर है ओडिशा, ठीक है। अब इसके बाद कुछ इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं कि मतलब जैसे फुल फॉर्म पूछ लें या फिर बॉटनिकल नेम पूछ लेते हैं। जैसे कहते हैं गेहूं का वानस्पतिक नाम क्या है, नीम का वानस्पतिक, तो जो इम्पोर्टेंट मतलब जो बॉटनिकल नेम होते हैं वो भी आपको एक वीडियो के माध्यम से करा देंगे, ठीक है। जैसे पूछ लेते हैं कि पपीते का पीला रंग किसके कारण होता है, ठीक है, गाजर का लाल रंग किसके कारण होता है, प्याज का लाल रंग किसके कारण, तो ये भी क्वेश्चन बन जाते हैं। तो सारे टॉपिक अभी हमारे पास टाइम है तो हम सारे के सारे कंप्लीट करके रखेंगे, ठीक है। फिर कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन आ जाए हमारे सारे क्वेश्चन सही होने चाहिए। टारगेट है हमारा तीस में से अट्ठाईस तो मिलने ही चाहिए, ठीक है। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। यदि सेशन पसंद आया है तो लाइक शेयर भी कर देना। Thank you.